है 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 हलो डिएर स्टूडेंट्स कैसे बेटा आप सब चलो बढ़िया है इंवामेंटल इशूज जो है पिछले लेक्चर में पाने डिसकस कर लिये थे और अब जो बात करनी है वो करनी है अपनको और पॉपुलेशन के बारे में यह भी एक इंपॉर्डेंट चेप्ट अब कच्चे-च्छे खुलेंगे बिटा शुरुवात करते हैं सबसे पहले कि एकालोजी की जो बेसिक डेफिनेशन है कि इस दा इस्टरी ऑफ इंट्रेक्शन समों और निजम से बिट्वीन और फिसिकल एंवामेंट खुद और और निजम के बीच में और और निजम और न अगर आफनों डेखें कि और निजम और उसके अंवामेंट एंवामेंट के बीच में क्या रिलेशन होता है फिजियलाजेकल in सबस्क्री ग्रश्डीर आप कर रहें हैं अपने तरीके से जहां जाँ वो रहते हैं उसके इसाफसे वोए अपने आपको survive कर पाते हैं उनकी adaptations क्या होते हैं अगर अपन बात करें कि यहां पर the rotation of earth and the tilt of its axis cause annual variation in temperature इस अर्थ के rotation से दिन और रात रंग बनते हैं और बात करें अपन इसके घूमने से revolution से बेटा वहां पर seasonal variations आते हैं उनीकी वजह से यहां पर कुछ बायोम्स आपके सामने बन चुके हैं बेटा डेसे की डेजर्ट ग्रास लेंड ट्रॉपिकल फोरेस्स टेंपरेट फोरेस्ट कॉनिफेस फरोस्ट आर्क्टिक अलपर रूंट रही आप देख सकते हैं यहां पर कि यहां पर साल के अंदर पर टेंपरेटर माइनस 10 से बेटा जीरो की तरफ जो आ रखा है वहां पर अगर मैं बात करूँ डेजर्ट एको सिस्टम की बेटा तो डेजर्ट में आप देख सकते हैं कि वहां पर एन्वल जो टेंपरेचर है वह फाइव से लेकर उपर सेल्सेस 20 से 25 और फूने की कोशिश कर रहे हैं अगर मैं बेटा टेंपरेट फॉरेस्ट पे आऊंटें तेंपरेट फॉरेस्ट बेटा जो है बात करें टेंपरेचर रेंज उनकी बहुत ज्यादा डिफाइन नहीं है पर रेंफॉल की रिंज काफी है सौ से 200 सेंटेमेटर पन एन्वल की अव और टेंट फॉरेस्ट वहाँ पर है तो यह इसी तरीके से बन गए कि रिवॉलिशन किस तरह से हो रहा है और वहाँ पर बायों से इसी तरह से बन गए है रीजनल एंड लोकल वेरेशन विदिन बायों लिए इस्टो फॉर्मेशन ऑफ डिफरेंट है यह अगर मैं बात करू कि यह पर लाइफ एक्जिस्ट इवन एक्ष्ट्रीम नहर्स हीट चाहे मैं डेजर्ट की बात करूं चाहे में टोंडरा या पूलर रीजन की बात करूं हर जग़ा लाइफ बेटा है वहाँ पर अगर मैं बात करूं मेगालिया कि तो वहाँ पर राइफ है डीप ओस्टिंस क Water Light, Temperature, Soil and Biotic Components, Paracet, Pericets, Computators, Lead to Variation of Different Habitates. यह जो basically बात करें हैं अपन यहां पर जो हाला करा हैं Habitates हैं, Physico-Chemical, जो Components है, Water Light, Temperature, और Biotic Components जो हैं, यह सब भी बेटा, Variation को जो है, प्रमोट करते हैं, वहां पर Habitates को लाने की Help होती है. अगर आपन बात करें, Abiotic Factors के बारे में सबसे पहले, Water की बात करते हैं कि Water का क्या Scene है, ठीक है, Temperature की, Water की, Light की, Soil की बात करेंगे हैं, सबसे पहले बात करें बेटाई, यहां पर Temperature की, Most Ecologically Relevant Environmental Factor है Temperature, Temperature के Base के साब से ही बात करें, वहां पर Rainfall होती है, और वहां पर Organism भी उसी साब से Stabilize होते है, Temperature on Land varies Seasonally, Seasonally varies होता है, It Gradually Decreases from Equator, Equator से Polar की तरफ जाते तो Decrease, Polar से Equator की तरफ आते तो Increase होता है, क्योंकि Sunlight वहीं पर सबसे जादा गिरती है, बेटाजी, इट रेंजेस फ्रम सब्जीरो लेवल्स इन पोलर रेराइजन है तो फिट इन ट्रॉपिकल डेजर्ट की बात करें तो, Average Temperature जो है Thermal Springs के अंदर बेटा और Deep Sea Hydro Thermal Winds के अंदर जो है 100 से जादा होता है, जो Hot Water Springs से बेटा उनकी बात हो रही है यहां पर, इन जो है, Mango Trees cannot grow in Temperate Countries, Canada, Germany में नहीं हो सकते वो बेटा ट्रॉपिकल फॉरस्ट में हो सकते, There is no Snow Leopard in Kerala, Kerala के अंदर कोई Snow Leopard नहीं है, तो यह क्या है, कि habitat नहीं है उनकी वहां पर इसलिए वह नहीं मिल रहा है, जैसा Temperature नहीं है उनके लिए suitable तो वहां पर वह habitat भी नहीं रही है, अगर आपन बात करें Temperature के बात बेटा, Temperature Effects Kinetics of Enzymes, Enzymes के kinetics को काफी इंज़ेक्ट करता है बैसल मेटाबोलिजम को और फिजियोलोजिकल फंक्शन को, एक और्गनिजम के इन सारी चीज़ों के उफेक्ट करता है, तो एक और्गनिजम अगर किसी पर्टिकुलर टेंपरेचर के रेंज में मिल रहा है, उसकी यह सारी चीज़ें एफेक्ट हो रही है, टेंपरेचर की वज़ेज तभी वहां पर मिल पा रहा है, बेज और रेंज ऑफ थर्मल इस ट्रॉल्डरेंस और्गनिजम दो तरक्य होते हैं, उनकी टेंपरेचर शहने की शमता कितनी है, पहले होता है यूरी थर्मल देखें, इस सारे पॉइंट कहम के हैं सबसे कुशन बनता है हर बार, बेचें के टिणरे वाइंट रैंज फ्लरीछन उप लेंट पक्रीक क्ली है वान झालता ममाई का इस बनार निया अगकर जाता थेलेज्यद मेंस कांपुट्र्वल केदेश वाटर जो है most important factor है बेटा life of organism को affect करने वाला, life जो सबसे पहले originate हुई थी, earth पे water में ही हुई थी, और evolution के अंदरपन ने देखा भी है, desert organisms have special adaptations to limited water, desert organism है, वो एक special adaptation दिखाते हैं, जैसे कि camel के ओपर hump होती है, बेटा, store करके रखती है, fat के form में, productivity and distribution of plant is dependent on water, जो productivity है, plants का distribution है, जैसे कि ब्राविफाइट्स और इनकी तो बेटा pollination वगरा ही, कि जर्मिनेशन या reproduction ही किसके वज़े से हो रहा है, तो वहाँ पर distribution और productivity सब water भी depend कर रही है, aquatic organisms की जैसे बात करें हम आपन, तो वहाँ पर water की quality काफी importance रखती है, उसका pH, इसका salt concentration, ठीक है, और salt concentration is less than 5% in inland water, 30-30% in the sea and greater than 100% in some hyper saline lagoon, तो hyper saline lagoon से उनके इंके इंदर 100% से जादा concentration होती है, अगर अगर आपन बात करें यहाँ आपर based on the tolerance जैसे temperature पर salaries की रहेती ही बात करें इंचरण से इनके इनके की सफहां पर लेहां बात करेंने तो यहाँ पर 2 तशानीटे की होता ह मैं। इसलिए बेटा मरीन जो लाइफ होती है वो तो सी में रह सकती है पर रिवर जो है फ्रेश वाटर वाले जो है वो समुदर में नहीं रह सकते क्योंकि जो प्रब्लम वापे आने लगेगी ठीके बेटा सॉल्ट उनके अंदर जम्मा होने लगेगा और वो निमट जाएंगे बे प्लांट्स नीट सनलाइट सनलाइट की बात कर रहे है अपन थर्ड फेक्टर आ चुका है प्लांट को फोटो सिंथिस से सनलाइट की ज़रत पढ़ती बेटा शॉप्स और हब जो है वो लो लाइट इंटेंसिटी में भी काम कर लेते क्योंकि जमीन पर उकते बेटा ऊपर है उनकी अगर शेडो से चुनके कुछ लाइट आरी तो उस लाइट में भी काम चला लेंगे वो तो ठीकि उनकी आदत होती है मैंनी प्लांट्स डिपेंड ऑन सनलाइट फोर फोटो प्रियोडिजम यह पढ़ा है अपन ने बेटा प्लांट फीजोलोजी के अंदर मैनी अन से लाइट अंपरेचर का लेंड पर अगर ऊशेंस के अंदर बात करते हैं बेटा पन तो डीप ऊशेंस के अंदर जो अन्वामेंट हो डार्क होता है एनरजी वहाँ पर सन के अवेलेबल नहीं होती तो वहाँ पर बेसिकली क्या होता है दा स्पेक्टल क्वालिडी ऑफ सोल अंदर अंदर इंपोर्टेंट फॉर लाइफ भाया पार के अंदर ही फोटो सिंतेजिस होगा ना यार फोटो सिंतेजिकली अक्टिव रेडिशन अगर मिल रही है तो इसकी वेवलेंट पर भी डिपैंड करता है कि कितना और्गेंजम वहाँ पर रह पा रहा है तो जो पानी रहेगा अगर बात करें कि एग्रिगेशन या फिर बना रखा है तो पानी रुकेगा वरना तो रेटा सेंडी स्वेल यह पर पानी नहीं रुकेगा इस करेक्टरिस्टिक्स और परेमेटर्स लाइक पी एच मिंडल कंपोजिशन और टोफोग्राफी डिटर्मान यही उसका क्या है बिसिकली अफेक्ट करने का तरीका है कि किस तरह से अफेक्ट करता हो अक्विटिक अन्वार्मेंट अपने आपका रेस्पॉंज शो करते हैं अबायक फेक्टर्स के लिए और्गिनिजम मेंटेन ए कॉंस्टेंट इंडरल अमोस्टेस बाहर चाहे कुछ भी घट ना घट जाए हमें अपने अंदर स्थिर्था रखनी है अपना अन्वामेंट अंदर का टेंपरेचर होगा प्रेशर होगा पीएच हुआ कुछ भी वाटर कंटेंट होगा सब मेंटेन रखना है उसी को बिटा अपन होमेंटेस कहते हैं इस पॉसिबल आपन होमें अंदर का अन्वामेंट अपन को मेंटेन करना है एक्टर में एर्रिस्परेटिव में तीन तरहेके से कर सकते हैं अर्च अर्म और माइगरेट पहला देख रहे हैं कि जो रेगुलेट करते हैं उनको रेगुलेटर क्या देंगे वह कैसे करते हैं इस अंशॉर्स इंस्ट उसमें अगे रेगुलेटर में क्योंकि बाहर चाहे कुछ भी हो हमें अपने अंदर का इन्वार्मेंट जो है अपने आप सब कॉंस्टेंट रखना होता है थर्टी सेवं डेग्री सेल्सियस ठीक है थर्मोडेशन इमर्जल्स को सकसेओस अफ मिश्याच में दू एबलिटी तो मैंटेन इद या कॉंट्यंट बोडी तेम्ड़ेश रखते हैं समर बाहर गर्मी जादा है ठीक है थिशेवं डिग्री से निवार दिश। वार जादा है तो से गर्मी जाहर बाहर जादा है तो हमस कीज का ठीक है इस रिजल्स इन इवेपराटिफ कुलिंग और बिंग्स दाउन बॉडी तेंपरेचर इन विंटर वेन तेंपरेचर इस ग्लो थर्टी सवन तो हम शिवरिंग करना चालू कर जाते ताकि गर्मी आजाए अपन को यह रेगुलेशन कहला था बिटा तो अपन रे करेंगे बिटाब करेंगें और कुलिंग यहां पर आती है प्रब्लम मिहां पर आती की smallist size इनकी तो क्या करेंное यह लार्जायरर्फिस अरिक रिलेटव 20 वाल्यूं कर दday वालियुम यह इनकी प्राइज करते हैं तो क्या करते हैं यह बौडी होगी ही में पगहां पे सेकिंड आतने बेटा कंफरमर्स 99% of animals and nearly all plants cannot maintain constant internal environment 99% animals की बात करूँ invertipiates में बहुत सारे animals आतने बेटा और बात करें कि यार वहां पर basically जो plants है वो अपना body temperature maintain नहीं कर पाते constant अंदर का तो क्या करते हैं तेरे body temperature osmotic concentration change with the surrounding condition बार से जैसे condition change हुई तो internal भी उन्होंने चेंज कर लिया aquatic animals की बात करो तो वहां पर बेटा osmotic concentration वो change करते रहते हैं अपने बाहर के environment के साब से बाहर जादा हुई तो अंदर भी बेटा उससे आप से क्या कर लेंगे बाहर जादा हुई osmotic concentration तो अंदर वो थोड़ा कम कर लेंगे अंदर जादा हुई तो बाहर वो थोड़ा कम हो जाएगा NCRT का graph आपको given है बेटा यहां पर माइग्रेट थर्ड आता है माइग्रेट माइग्रेट के अपन बात करें बेटा तो many animals like birds move away temporarily from stressful habitat to more hospitable area and return when stressful period is over मतलब यह birds क्या करती है आपने साइबेरें क्रीन का नाम तो सुना होगा बेटा के लोडेव नैशनल पार्क भरतपूर राजिस्थान में है Siberian crane Siberia से उड़ते यह यहां पर आते हैं बेटा और बत करें कि आर्ब भाड वहां पर जो है बेसीकली रहते हैं वह क्यूंकि महां पर थंड पड़ गई तो यहां पर जब थंड नहीं है इस वाज़े से इन प्लांट्स थिक वॉल्ड स्पोर्ट्स एक्नो स्पोर्ट्स इसका नाम देते हैं उनको बना लेते हैं जब फेवरिविल कंडीशन आती तो फिर वह ग्रो करने लग जाते हैं तो यही हूंका क्या है मेकनिजम है इस तरह से वह इंटर सस्टेन कर पाते हैं fire plants seeds बनाते हैं और लंबे टाइम तक अपने आपको वह पर रखते हैं ताकि फिर आगे जब फेवरिबिल टाइम आए तो वो ग्रोव कर पाए है hibernation देखते हैं अपन एस्टाइवेशन देखते हैं डाइपॉस देखते है hibernation देखते हैं विर्ग विंटर विंटर इंदर hibernation कर जाते हैं अब गर्मी के अंदर बेटा समस्नेज और फिशेशच का ठीक है और जब बात करते हैं डाइपॉस की गटा एक एक suspended development की stage होती है जुरू प्लाइंक टांग सीन, लैंक्स और पॉंट्स, suspended development मतलब अब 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 बाहर नहीं आते, अब बात करेंगे बेटा अब अड़ेप्टेशन की, अगर अड़ेप्टेशन की बात करते हैं, तो बेटा अड़ेप्टेशन एक morphological, physiological और behavioral attribute है, जिसके वेज़े से organism अपने आपको environment के अंदर रख पाता है बेटा वहाँ पे, अगर मैं बात करूँ कि वो adapt कैसे करता है, morphological कर सकता है, वो physiological कर सकता है, behavioral भी कर सकता है, अगर अपन बात करें kangaroo rate का, कुछ adaptations बात करते हैं, आपने North American desert के अंदर kangaroo rate जो है, वो कड़ देता है, अपने urine को concentrate, water को reabsorption बढ़ा देता है, तो वहाँ पे water जो है, वहाँ पे खता हो जाता है, adaptations of desert plants के में बात करूँ, तो presence of thick cuticle on leaf surface, their stomata arranged in deep pits, हमने देखा है, sunken stomata की बात करी है, वहाँ पे thorns बन गएते हैं, उनकी बात करी है, ठीक है बेटा, तो यह सब किसकी वज़े से होता है, यह सब होता हैं बेटा, वहाँ पे desert के अंदर पानी की कमी की वज़े से, एक physiological के लपन बात करें बेटा, camp plants जो पात्वे होता है, वह भी वहाँ पे water को वह है, stomata दिन में नहीं खुलते हैं, रात में खुलते हैं, तो यह भी एक water के transpiration को बताने का तरीका है, desert plants लेक अपेंशिया, उनके अंदर तो कोई leaves ही नहीं होती, तो वहाँ पे transpiration भी नहीं होगा, तो यह कुछ adaptations लेके आ रहे हैं, desert plants अपने आपके अंदर, ताकि वह भी वहाँ पे survive कर पा है, mammals की अगर मैं बात करूँ, तो colder climates, kangaroo rate का adaptation अपने देख लिया तो बेटा, अब बात करें desert plants की, तो उसका भी अपने देख लिया, thick uticle है, camp plants ने उपने शेकी बात कर ली थी, अगर adaptation of mammals अपने देखें बेटा, जो colder climates के mammals हैं, उनके अंदर बेटा, shorter उनके years होते हैं, उनके limbs जो हैं, वो heat loss करते हैं, वहाँ पे short limbs है, short ears हैं, जो कि वहाँ पे, आप वो जो population हैं, जो वहाँ पे animals हैं, उनको बेटा, heat loss नहीं करने देते हैं, वो prevent करते हैं, वहाँ पे Allen's rule इसको कहते हैं, अपन, aquatic mammals like seals have a thick layer of fat, below their skin that treats an insulator, ठीक है, body heat provide करते हैं, सर्दी में रहते हैं ही बेटा, तो वहाँ पे body heat provide होती है, और वो heat loss नहीं होने देते हैं, इनकी body से, अगर physiological और biochemical adaptation की बात करें बेटा, तो आर्ची बेक्टिरिया आपके सामने मौझूद है, आर्ची बेक्टिरिया hot springs और deep sea के अंदर मिलते हैं बेटा, ठीक है, और जो जिनका temperature 100 degree से जादा है, पर वो क्या करते हैं, वहाँ पे थ्राइव कर जाते हैं, क्योंकि कुछ adaptation है उनका, many fish thrive in antarctic waters, temperature is below, antarctic waters में बहुत सी fish वहाँ मौझूद है, ठीक है, many marine intervertiates and fishes live at great depths in ocean, where the pressure is greater than 100 times on the orbit of the pressure, इतने pressure, इतने temperature, इतनी सर्दी में भी ये organism रह रहे हैं, तो adaptation हैं बेटा, वहाँ पे तभी रह पा रहे हैं, बेक्टेरा को आप देख सकते हैं, angler fish, deep sea fish, इस तरह की fish है, deep sea, बहुत अंधेरे में पाई जाती, नीचे पाई जाती है, वह तभी वहाँ रह रहे हैं, यहाँ पर pressure बहुत जादा है, तभी रहे हैं, at high altitude place, greater than 3500 meter, we feel attitude sickness, हम इतनी जादा attitude sickness feel करते हैं, जैसे कि nausea, heart palpitation, fatigue, this is due to low atmosphere pressure, so the body does not get enough O2, O2 नहीं मिलती हैं, जब पाहड़ियों पर शिम्बला अगरा चले जाता है, gradually we acclimatize the situation, and the body compensates low O2 ability by increasing RBC, तभी हम मरते नहीं हैं, क्योंकि नहीं मरते, क्योंकि वहाँ पर बाड़ी जो है, simplicity of hemoglobin, hemoglobin की binding capacity अपन वहाँ पर कम कर देता है, अगर मैं behavioral बात करूँ adaptation की, तो desert lizard जो हैं, आप समने मौजूदे बड़ी बहानक दिख रही है, इंदा बास्क इंदा सान एं अब्जॉब हीट, यह क्या करती ही बड़ा, गर्मी में अपन सब दूप नहीं सेखते, यह दूप सेखती है, और इसका body temperature जब low हो जाता है, तो यह शेड में चली जाती है, और वापस अपना temperature इंकीस करती, तो यह एक adaptation है, some species are capable of growing in the soil to hide and escape from the above ground out, उपर धर्ती पे गर्मी है, तो नीचे जमीन में ठंड़ाख है, तो जमीन में डिक करके वो रहने लग जाएंगे बेटा वहाँ पर, तो यह अपन ने बात करी यहाँ पर कुछ adaptations की, कि किस तरह से organism अपने आपको adapt कर सकता है, चाहे हो physiological हो, चाहे हो behavioral हो, चाहे हो कैसे भी करता हो, ठीक है, इस तरह से वो adapt करता है, इस तरह से वो रहता है, देखता है कि किस तरह से आरपास का environment और उस सबसे अपने अंदर वो changes लेके आता है, आगे अपन बहुत सारी बातें करेंगे, जिक्र करेंगे population के बारे में, समझेंगे क्या, कौन, कैसे, क्या करता है, पर वो बाते करेंगे पर अगले lecture में, तब तक के लिए, thank you.